शिव की सर्वोत्तम शिक्षा, जहर पीना सीखो, जहर उगलना नहीं। हर हर महादेव। सावन के इस पावन महीने में आज आपको मैं सावन का एक बहुत अच्छा कॉमन उपाय बताने जा रही हूँ। हम तो नहीं करते ये, लेकिन इस बार मैं करूँगी, मैंने ऐसा सोचा है, और जब मैं करूँगी तो आपके साथ वीडियो भी शेयर करूँगी। और लेकिन पुराने जमाने के लोग सावन के महीने में इस जादुई उपाय को जरूर करते थे। और एक ये छोटी सी वीडियो है, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। इस बार सावन के दो महीने हैं और सावन के जब दो महीने होते हैं तो अपने आप में बेहद खास होते हैं, क्योंकि पुरुषोत्तम मास भी है। सावन के पावन महीने में जो शंकर भगवान है वो पार्वती माँ के साथ धरती पर रहते हैं और हमारे इस पूरी सृष्टि को चलाने का, पालन करने का काम महादेव करते हैं। कावड़िए कावड़ लेकर जाते हैं। इस बीच में हरियाली अमावस भी आती है, इस बीच में तीज भी आती है, इस बीच में सावन के झूले भी लगते हैं, सावन की मेहंदी भी महिलाएँ लगाती हैं। और आपको पता है सावन में बहुत ज्यादा खाया जाता है घेवर। घेवर चाहे महिलाओं का वजन भी बढ़ाए, पर घेवर खाना ओए होए वो तो बनता है। आज मैं आपको शिव के बारे में एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ जो गाँव देहात के लोग करते थे और ये मतलब एक तपस्या थी, करना बहुत मुश्किल था। गाँव देहात के लोग करते ही नहीं थे। आज भी कई गाँव में ये उपाय किया जा सकता है और किया जाता है, लेकिन शहरों में ये उपाय करना थोड़ा सा मुश्किल है। मैं आपको बताऊँ इसके लिए आपको सामान क्या चाहिए। एक हजार छेद वाला एक मटका चाहिए, ठीक है। आप चाहे मटका लें, वो मिट्टी का मटका हो, चाहे वो सोने का मटका हो, चाहे वो तांबे का मटका हो, चाहे वो आप स्टील का मटका ले लें। इसमें सबसे उत्तम रहता है कि एक स्टील का मटका लेना। आप किसी सुनारे के पास या बंजारे जो होते हैं, बंजारों का काम करते हैं, उनके पास एक बड़ा सा, इतना बड़ा विशाल मटका खरीद के ले जाएँ और आप अपने साथ एक, एक हजार दाने ले जाएँ, चाहे राजमा के ले जाएँ, चाहे दाल के ले जाएँ, चाहे एक हजार पत्थर तोड़ कर ले जाएँ, चाहे एक हजार माचिस की तीली ले जाएँ, एक हजार इलायची ले जाएँ, एक हजार लौंग ले जाएँ। भाई ये भी तो कंफर्म होना चाहिए ना कि आपने एक हजार छेद करवाए हैं उसमें, और आप उसको कहो भैया ये मटका है, इसमें चारों तरफ तुम्हें छेद करने हैं और टोटल एक हजार छेद इसमें तुम्हें करने हैं। और जब जब वो कील को गर्म कर कर उसमें छेद करेगा तो वो जो आप राजमा या दाल या इलायची या लौंग ले गए हो वो उस मटके के अंदर डालते जाना या साइड में रखते जाना। जब वो पूरे एक हजार हो जाएँ तो समझ लेना एक हजार छेद हो गए, क्योंकि एक हजार छेदों को गिनना मुश्किल है। लेकिन अगर ये एक हजार छेद नहीं हुए तो ये मटका या ये मटके का उपाय अधूरा है। और बाकी ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, अगर आप नहीं भी कर पाए तो पूरे सावन में मैं ये उपाय करने वाली हूँ और मैंने अगर ये उपाय एक बार भी किया तो आपको इसका लाभ बहुत ज्यादा मिलेगा। मुझे डेजी जी ने एक बार एक गिफ्ट भेजा था, मैं आपके, आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह के छेद करने हैं। एक कछुआ है मेरे पास, ठीक है, और उस कछुए के ऊपर छेद करे हुए हैं। बस कुछ इसी तरह के मटके में आपको छेद करने हैं। ये देखिए, आ, ये मट ये खुलता भी है और इसके अंदर अगर हम छेद कर लें तो ये जो छेद आपको दिखाई दे रहे हैं, इस तरह के छेद मटके के अंदर होंगे। और जब आप ये छेद मटके के अंदर करेंगे तो ये एक्चुअली लोबान के धुएँ के लिए मुझे डेजी जी ने भेजा था। ये बहुत ही खूबसूरत है तो मैंने इसमें अभी पैसे भरे हुए हैं, क्योंकि विष विष जो है वो कछुआ बन गया है। और कछुआ अगर अंदर से खोखला हो तो उसे कभी खाली नहीं रखना चाहिए, उसमें पैसे रखने चाहिए, ठीक है? तो इसलिए इसमें मैंने पैसे रखने हैं। अब आप ये देख पा रहे हैं, इसमें ये जितने भी छेद हैं, ये छेद है, ये छेद है, ये छेद है। अब इसमें मैं पानी डालूं तो वो निकलेगा ना, बस इसी तरह के छेद आपको उस एक हज़ार मटके में, मटके के अंदर एक मटके में एक हज़ार छेद करवाने हैं और आपको उसके अंदर पानी भरकर किसी भी यमुना गंगा के किनारे पर जाकर वहाँ पर जो शिवलिंग बने होते हैं उसके अंदर, क्योंकि जैसे विष्णु सहस्त्र नाम होता है, विष्णु जी के एक हज़ार नाम होते हैं, ऐसे शिव के तो पता नहीं कितने नाम है, उसी तरह से एक हज़ार छेद हमने करवाने हैं। फिर भगवान को एक हज़ार की संख्या बेहद ज़्यादा पसंद है। आप इस मटके के अंदर, चाहे वो मटका मिट्टी का हो, मिट्टी के मिट्टी के मटके के अंदर भी जो कुम्हार बनाने वाला होता है वो एक हज़ार छेद करके मटका बना देगा। काम थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन फिर आपकी तमन्नाएँ और इच्छाएँ भी तो थोड़ी सी मुश्किल है। तो उसके बाद आपको हर सोमवार को या प्रदोष को आपको सावन के अंदर हर रोज भी कर सकते हो। इसके अंदर किसी भी नदी किनारे जाकर जल भरना है और शिवलिंग पर ऐसे कर देना है। और जब तक आप जल भर के लाएँगे तो याद रखिए वो जल बीच में एक हज़ार है तो गिरेगा भी। तो एक बाल्टी या अपना साथी कोई साथ ले जाएगा जो भरे, और आपने मटका जो है वो शिवलिंग पे रखा, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप किया और बाल्टी से पानी भरकर गंगा जल शिवलिंग पे अर्पण किया। अगर पूरे सावन इस एक हज़ार छेदों के मटके से आपने केवल एक बार भी भगवान के ऊपर गंगा जल छिड़क दिया या दूध उसमें भरकर दूध अर्पण कर दिया तो पति पत्नी ये उपाय कर सकते हैं, दो दोस्त ये उपाय कर सकते हैं, नंद भाभी ये उपाय कर सकती हैं, दो बहनें ये उपाय कर सकते हैं, सास बहू ये उपाय कर सकती हैं, दो सहेलियाँ ये उपाय कर सकती हैं। याद रखिए अगर आपने ये उपाय इस सावन में एक बार भी कर लिया और आपकी जो भी इच्छा हो, धन धान्य तो ऐसा आएगा जैसे आपको लगेगा कि हर कोई कह रहा है ले जा ले जा ले जा ले जा, धन ले जा ले जा ले जा ले जा ले जा, इधर से भी धन, इधर से भी धन, उधर से भी धन, जैसे बारिश होने लगती है ना धन की, ऐसे आपके जीवन में बारिश होने लगेगी और आपके मन के सारे बोझ हटेंगे और जन्मों जन्मों के आपके कष्ट और तकलीफें दूर हो जाएँगी। तो ये एक हज़ार मटके वाला उपाय जरूर कर लेना, लेकिन सावधानी, छेद एक हज़ार ही होने चाहिए, हर छेद खुला हुआ होना चाहिए। कई बार हम छेद करते हैं लेकिन वो छेद बंद हो जाता है, उसमें निशान बन जाता है, लेकिन उसमें से पानी आर पार नहीं होता और एक छेद के ऊपर दूसरा छेद ना होने पाए। और आप ये बात याद रखें कि आपको ये उपाय या इस विषय के बारे में शोर मचा के या डंका बचाकर इन उपायों को नहीं करना, इसके बारे में ज्यादा लोगों को नहीं बोलना। ये उपाय शांत मंत्र चित्त से करिएगा।
एक बार की इन्वेस्टमेंट है। देखिए, मटके में अगर हमने एक हज़ार छेद करवाए तो शायद वो टूट भी जाए, लेकिन अगर आपने स्टील के अंदर एक हज़ार छेद करवाए तो वो टूटेगा नहीं और लाइफ टाइम हो जाएगा, जिसे कहते हैं ना दादा खरीदे पोता बरते। तो आपने एक बार इसे बनाकर रख लेना है और जिंदगी भर आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे हर सोमवार यूज कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे हर प्रदोष यूज कर सकते हैं और इसका आपको जबरदस्त फायदा और लाभ होगा और आपकी हर मनोइच्छा मनोकामना पूर्ण होगी और रिजल्ट आपको प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देंगे। मैं कौन? मैं आपकी अपनी होस्ट डॉक्टर वाई राखी। इस वक्त आपको सावन से जुड़ा एक मजेदार उपाय बता रही थी। मैं अपना मटका आपके साथ शेयर करूंगी, मैं तो हर रोज करूंगी, आप कब कर सकते हैं और आपके नाम से भी मैं कर दूंगी। अगर आप एक बार भी कर सके तो इस जादुई उपाय को जरूर करिएगा, मन को बड़ा सुकून और शांति मिलेगी। कर कर देखिएगा और फिर कुछ अलग, विचित्र और अनोखा तो करना ही चाहिए। कमेंट्स में लिखिएगा हर हर महादेव, जय माता दी। आपका दिन शुभ और मंगल में हो। मुझे Instagram, Facebook, YouTube, believe in Karma, five minute story, जोश मौज, शेयर चैट पे जरूर आप जो है फॉलो करिएगा। और कोई बात नहीं, अगर अभी आप ये नहीं भी कर पा रहे तो मेरी एक बात तो आप हमेशा याद रखिए ना कि मैं दो मिनट का उपाय आपके साथ रोज शेयर करूंगी। भाई जितनी प्रभु ने हमें शक्ति दी है, शरीर में ताकत दी है, जेब में, उतने आप उपाय करिए। मेरा काम है आपके लिए नए नए और अलग और विचित्र उपाय लाना, तो वो मैं लाती हूँ। जो कर सके वो करे, जो नहीं कर सके कम से कम उपाय सुनकर, उन उपायों को सुनकर ही बड़ा सुख और वैभव अनुभव होता है, वही कर लीजिए। जय माता दी।